हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है Ashish Classes पर। इस सेशन में हम बात करेंगे कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस की जो आधारित हैं कॉमन एरर्स पर, synonyms, antonyms, correctly spelled word पर। तो आप एंड तक सेशन को देखिएगा और ज़रूर बताना कमेंट में कि कितने क्वेश्चंस आप लोगों ने सही किए। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। एक और बात बता दूं आपको कि अगर पेड कोर्सेज एक्सेस करना चाहते हैं तो आपको दो एप्लीकेशन दी हुई है, एक Ashish Classes इंग्लिश और एक Ashish Classes Grammar और Translation वाला बैच जो है वो Ashish Classes एप्लीकेशन पर है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। डिजिटल बोर्ड पर क्लासेस नहीं हो पा रही हैं क्योंकि मैं स्टूडियो से काफ़ी दूर आ चुका हूँ। एक डेढ़ महीने तक क्लासेस आपको इसी तरीके से लेनी है, लेकिन कोई बात नहीं, पढ़ने वाले बच्चों के लिए कहीं से भी क्लास मिले, कैसे भी मिले, क्या फ़र्क पड़ता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, the teacher scolded him always because he rarely reached school on time. सबसे पहली बात तो मैं इसको ट्रांसलेट कर देता हूँ कि क्या कहना चाहता है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कि टीचर ने उसे स्कोल्ड किया। तो ये जो वर्ड है स्कोल्ड, इसका मतलब क्या है? स्कोल्ड का मतलब होता है चाइड, डांटने को बोलते हैं। स्कोल्ड का मतलब होता है रेप्रीमेंड, ठीक है, डांटने को बोलते हैं। आप इसके स्थान पे काफ़ी सारे और वर्ड भी हैं, चेस्टाइज यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, C H A S T I S E chastise, castigate भी यूज़ कर सकते हैं। तो कुल मिला के आपको ये synonyms बता दिए मैंने स्कोल्ड के, चेस्टाइज, कास्टिगेट, चाइड, रेप्रीमेंड, ये सब डांटने संबंधी वर्ड्स हैं। कहना चाह रहा है कि टीचर ने उसे स्कोल्ड किया हमेशा ही, क्योंकि ही rarely reached school on time, क्योंकि वो टाइम पर तो कभी कभार ही जाता था, ठीक है। रेयरली का मतलब दुर्लभ है ये चीज़ कि कभी कभार ही ऐसा होता था, हमेशा नहीं होता था, उसके लिए रेयरली का यूज़ किया जाता है। तो अब ये क्या कहना चाह रहा है, मतलब सेंटेंस हमें समझ में आ गया। अब हमें ग्रामेटिकल एरर यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। तो आपको बता दूँ, मैं रिकॉल करता हूँ एक चीज़ की ये सबसे पहली बात तो यहाँ पे जो एरर है वो एडवर्ब की है, और एडवर्ब में ये जो ऑलवेज है ये एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी होता है, ठीक है। ऑलवेज, समटाइम्स, सेल्डम, है ना, रेयरली, बेयरली, हार्डली, ये सब एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी में आते हैं। और एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी की एक पोजीशन होती है फिक्स कि अगर आपको हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दे रखी हो तो हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में लगाते हैं एडवर्ब्स। अगर ऐसा नहीं है, अगर हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो फिर मेन वर्ब से पहले लगाते हैं। ऐसा एक आपने स्ट्रक्चर पढ़ा होगा जब भी आपने एडवर्ब देखा हो। तो ऑलवेज का प्रयोग यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब तो है नहीं, तो मेन वर्ब से पहले होना चाहिए। तो स्कोल्डेड से पहले इसकी पोजीशन सही बैठती, इसका मतलब ऑलवेज यहाँ पे गलत तरीके से प्लेस किया हुआ है, तो आपका जो एरर वाला पार्ट होगा वो बी होगा, राइट। दूसरे क्वेश्चन में आ जाएं। पहले बढ़िया रहेगा कि इसको आप पीडीएफ लेके और फिर से खुद से सॉल्व करो, देखो, मैच करो, फिर क्वेश्चंस के आंसर बताना मुझे कितने आंसर्स आपके ठीक हुए हैं। सेकंड क्वेश्चन देखिए, it is a common misconception. तो ये जो मिसकंसेप्शन वर्ड है इसका मतलब होता है भ्रम, ठीक है। कंसेप्शन धारणा होती है, मिसकंसेप्शन गलत धारणा, गलत धारणा का मतलब भ्रम ही होता है। तो ये एक कॉमन सा मिसकंसेप्शन है, एक सामान्य सी एक भ्रांति है that every policeman badly behaves with the citizens. क्या भ्रांति है कि हर एक पुलिस वाला जो है वो नागरिकों के साथ, सिटीजन्स के साथ गलत व्यवहार, बुरा व्यवहार करता है।
अब ये तो हमने translation जान लिया। अब बात रही ग्रामेटिकल एरर कौन से पार्ट में है, तो यहाँ पर भी बता दूं आपको कि एडवर्ब की गलती है। बैडली ये जो दे रखा है शब्द, ये एडवर्ब ऑफ मैनर है। देखिए हाउ के जो आंसर्स होते हैं ना वो एडवर्ब ऑफ मैनर होते हैं। अगर आप इसमें पूछते कि how does every policeman behave with, with the citizens, तो यहाँ पे आता कि बैडली, तो हाउ का आंसर आता। तो बैडली हो, नाइसली हो, स्लोली हो, क्विकली हो, ये सारे के सारे एडवर्ब ऑफ मैनर होते हैं। एडवर्ब ऑफ मैनर जो होते हैं ना वो मैन वर्ब के बाद में लगाते हैं, वर्ब के बाद में प्लेस करना होता है, तो इसलिए बिहेव्स बैडली होना चाहिए था। तो ये कुछ, अ, मतलब ये आपको कुछ रूल्स में भी जाना पड़ेगा, ठीक है, कॉन्सेप्ट्स भी बताता रहूँगा मैं, लेकिन आपको रूल्स में भी जाना पड़ेगा। अगर आपने एडवर्ब पढ़ रखा हो तो ये सब कुछ समझते होंगे आप। तो एडवर्ब ऑफ मैनर का प्रयोग आप वर्ब से बाद में करते हैं, तो बैडली का प्रयोग बिहेव्स के बाद में होगा। आपका जो आंसर है वो बी होगा, ठीक है। तो दोनों के अंदर आंसर क्या हुआ, बी। थर्ड क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, you must either be regular with your studies and study for longer period before the examination. देखो मस्ट जो है वो ऑब्लिगेशन के लिए आता है, ऑब्लिगेशन का मतलब बाध्यता, मतलब प्रेशराइज करने के लिए आता है, ठीक है ना। तो you must either be regular with your studies, क्या कहना चाहता है कि आपको या तो रेगुलर होना ही पड़ेगा अपनी प-, पढ़ाई के प्रति, and study for longer period before the examination, और या फिर क्या कि आपको लंबे समय तक पढ़ना पड़ेगा एग्जाम से पहले। आपको पता है कि एक कॉम्बिनेशन होता है ईदर के साथ में और लगता है, ये तो काफ़ी सारे आपने सही कर दिया होगा आंसर, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। ईदर के साथ में हम क्या लगाते हैं, और, एंड नहीं लगाते, तो एंड को हटाएंगे, यहाँ पे प्लेस करेंगे और, आपका जो एरर वाला पार्ट हुआ वो होगा सी। नंबर 4, अ दिल्ली कोर्ट, ये ए यहाँ पे ठीक है क्योंकि ये कोई सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं कर रहा, किसी दिल्ली के किसी एक कोर्ट की बात कर रहा है, तो ए निश्चित है, ए ठीक है, है ना। एक दिल्ली के कोर्ट ने थर्सडे को क्या किया, इश्यू किया, इश्यूड सेकंड फॉर्म है, ठीक है, और थर्सडे से पहले ऑन लग रहा है, परफेक्ट है। क्या, अ, यहाँ पे जारी किया, release warrant for Jawaharlal Nehru University students and activist. तो जेएनयू के जो स्टूडेंट्स और एक्टिविस्ट हैं उनके नाम दे रखे हैं देवांगना कलिता एंड नताशा नरवाल, और जामिया मिलिया इस्लामिया स्टूडेंट जो हैं आसिफ इकबाल तन्हा, इनको, इनके लिए रिलीज वारंट यहाँ पे जारी कर दिया एक दिल्ली के कोर्ट ने, ठीक है। अब ये हूवर, हु किसके लिए आ रहा है, इन तीनों के लिए आ रहा है, देवांगना कलिता, नताशा नरवाल और यहाँ पे जामिया, ये जो जामिया मिलिया के स्टूडेंट है आसिफ इकबाल, इन तीनों के लिए। तो वर आ रहा है, ठीक है। ये भी अरेस्टेड पैसिव वॉइस दे रखा है, भी बी के साथ में थर्ड फॉर्म तो पैसिव ही होता है ना, आपको पता होना चाहिए बी क्या है, या अगर नहीं पता हो तो बता देता हूँ। बी के 8 प्रकार होते हैं कुल मिलाकर, एक इज एम आर होता है, मतलब 3 प्रकार हो गए, वॉजवर होता है, 2 ये हो गए, तो 5, फिर बी, बीन और बीइंग, आठ, आठ प्रकार होते हैं, ठीक है ना। तो ये कह रहा है कि who were arrested in May last year, तो जिनको पिछले साल मई में गिरफ्तार किया गया था in connection with the North East Delhi riots. Riots का मतलब दंगे होते हैं।
किसके कारण यहाँ पे गिरफ्तारी हुई थी? क्योंकि उत्तर पूर्वी दिल्ली जो है वहाँ पे दंगे हुए थे, उसके चलते इनको गिरफ्तार किया गया था। ये इसका Translation मैं बता दूं आपको मैं कि यहाँ पे कोई एरर है ही नहीं, यहाँ पे आपका आंसर होता नो एरर। अगर आपने ठीक किया है तो आप बधाई के पात्र हैं, अदरवाइज कोई बात नहीं, धीरे-धीरे आप सही करने लग जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, the average daily COVID nineteen vaccination rate in the first 10 days of June was relatively higher. ये समझ गए होंगे आप। पहले बता देता हूँ इसका Translation क्या है कि जो average daily COVID nineteen vaccination rate है, मतलब औसतन कितना टीकाकरण हो रहा है, पहले 10 दिनों में कितना हुआ, वो तुलनात्मक रूप से ज़्यादा था। किसकी तुलना में? जो लेवल्स थे जो रिकॉर्ड किए गए थे शुरुआत में, मई के शुरुआत में, जब भारत ने इनोक्यूलेशन स्टार्ट कर दिया था सभी युवाओं के लिए। इनोक्यूलेशन बराबर वैक्सीनेशन, एक बात तो ये नोट कर लेना, इनोक्यूलेशन बराबर वैक्सीनेशन, मतलब टीकाकरण को ही इनोक्यूलेशन बोलते हैं, टीकाकरण को ही वैक्सीनेशन बोलते हैं। तो यहाँ पे एरर वाला पार्ट जो है वो बी है, क्योंकि रिलेटिवली एंड कंपैरेटिवली ये दो वर्ड्स आपको ध्यान से देखने हैं, आपको पता भी होगा एडजेक्टिव अगर आपने पढ़ा हो कभी। Comparatively and relatively both the words always take degree positive after them, ठीक है ना। इनके बाद में डिग्री पॉजिटिव लगाते हैं तो हायर नहीं आएगा, इसके स्थान पे हाई का प्रयोग किया जाएगा, समझ रहे हो। तो average daily COVID nineteen vaccination rate जो है फर्स्ट 10 डेज, जून के फर्स्ट 10 डेज में, वो रिलेटिवली हाई थी, वो तुलनात्मक रूप से ज़्यादा थी, <clears throat> ठीक है। तो हायर के स्थान पे यहाँ पे हाई आना चाहिए, आपका आंसर होगा बी, ठीक है। क्योंकि रिलेटिवली और कंपैरेटिवली दोनों खुद ही तुलनात्मक शब्द हैं, तो अगर आप एक और कंपैरेटिव वर्ड लगाओगे तो डबल कंपैरेटिव होता है, और आपने सुना हो तो डबल कंपैरेटिव अलाउ नहीं होता, ग्रामेटिकल एरर हो जाती है। अब सिनोनिम की बारी है सेलिब्रेटेड। तो सेलिब्रेटेड आपने मेरे साथ काफ़ी बार the Hindu newspaper में पढ़ा होगा इस वर्ड को। इसका मतलब होता है फेमस, जो काफ़ी प्रसिद्ध है, है ना। तो सेलिब्रेट तो नहीं होगा, सबसे पहली बात तो ये एडजेक्टिव है सेलिब्रेटेड, तो जिस प्रकार का पार्ट ऑफ स्पीच लेकर रहता है उसी पार्ट ऑफ स्पीच में आपको आंसर भी देना है। सेलिब्रेट तो वर्ब हो गई, तो ये गलत हो गया, मनाने को बोलते हैं। फेस्टिवल उत्सव को बोलते हैं, नाउन हो गया। फेमस है वो एडजेक्टिव है, और सेलेरिटी जो है वो नाउन है, और इसका मतलब होता है स्विफ्टनेस। तो सेलेरिटी का मतलब भी नोट कर लेना। अब इसका मतलब ये नहीं है, कभी भी आप भी अगर क्वेश्चन पेपर सॉल्व करो तो हमेशा याद रखिए, कभी भी ऐसा नहीं करना है कि आपने एक वर्ड देखा उसका आंसर निकाल लिया, that's all. उसके अलावा जो तीन विकल्प हैं उनको देखा ही नहीं आपने। आपको हर एक ऑप्शन को देखना है, जिससे कहीं और अगर क्वेश्चन बन जाए उस ऑप्शन को लेकर तो आप आंसर कर पाओ। तो सेलेरिटी स्विफ्टनेस होती है, मतलब तीव्रता को बोलते हैं। फेमस इसका मैंने बताया, और बाकी दो वर्ड बहुत सामान्य थे। तो सेलिब्रेटेड का आंसर सी होगा, famous. Propel, propel is a verb, और प्रोपेल का मतलब होता है प्रेरित करना, मतलब किसी को अगर आप पुश करते हो, इंस्पायर करते हो, स्टिमुलेट करते हो, है ना, इसको बोलते हैं प्रेरित करना। तो प्रेरित करने के लिए यहाँ पे वर्ड है स्पर। हिंडर जो है वो इसका ऑपोजिट होता। अगर यहाँ पे मान लो एंटोनिम पूछा होता आपसे तो आप हिंडर कर सकते थे। बट्रेस है, बट्रेस का मतलब स्ट्रेंथन करना होता है, मजबूती प्रदान करना होता है।
ठीक है, बट्रेस का मतलब अंडरगर्ड करना होता है। अंडरगर्ड भी इसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड हो सकता है, मतलब एक प्रकार से आ, सहारा प्रदान करना, मजबूती प्रदान करना उसको बोलते हैं। और हिंडर है वो रोकना, ये तो इसका ठीक ठीक बिल्कुल एग्जैक्ट एंटोनिम हो गया। प्लेसिड का मतलब शांत होता है, काम को बोलते हैं प्लेसिड, ये एडजेक्टिव है। आपका आंसर स्पर होगा, स्पर का मतलब प्रेरित करना। अभी आगे जो क्वेश्चन है वो antonyms के हैं। थ्वाट, थ्वाट पढ़ा हुआ आपने मेरे साथ, तो थ्वाट का मतलब जानते होंगे आप कि रोकना होता है। ध्यान रखें, इंस्ट्रक्शन ध्यान से पढ़ें, एंटोनिम चाहिए है। जल्दीबाजी में कई बार क्या होता है कि हमें पता होता है उस वर्ड का मतलब और जल्दीबाजी में आंसर लगा लगा आते हैं, ये भूल जाते हैं कि इंस्ट्रक्शन कुछ अलग पूछ रहा था। तो यहाँ पे आपको एक दे रखा है कि एंटोनिम पूछा है, तो थ्वाट का मतलब जो होता है वो ऑब्स्ट्रक्ट होता है। इसका मतलब ये भी इसका मतलब है और ये हैम्पर भी इसका मतलब है, है ना। हैम्पर और ऑब्स्ट्रक्ट और थ्वाट तीनों ही एक दूसरे के क्या हो गए, synonyms. ये बात आपको नोट कर लेनी है। प्रोपेल अभी पढ़ा हमने, प्रेरित करने को बोलते हैं, तो एक तो आपको कोई रोके कोई काम करने से और एक आपको प्रेरित करे, तो ये प्रोपेल इसका एंटोनिम हो जाएगा। डेस्टिट्यूट है वो एडजेक्टिव है, डेस्टिट्यूट का मतलब होता है पुअर, नोट कर लीजिएगा अगर ये वर्ड नहीं पता हो आपको तो इसका मतलब पुअर है। इसको पॉपर भी कह सकते हैं, P A U P E R, pauper भी कहा जा सकता है। बात रही नेक्स्ट वर्ड स्पोरेडिक की, what does it mean. Sporadic का मतलब होता है मतलब रुक रुक कर, अनियमित जो है, इरेगुलर जो है, रुक रुक कर जो है उसके लिए यूज करते हैं। इसका मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि ये जो इरेगुलर है और अनप्रेडिक्टेबल है, भी कोई चीज़ अगर रुक रुक कर हो रही है, अनियमित हो रही है, तो उसके लिए आप कह नहीं सकते, आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि ये आगे होगा कि नहीं होगा, क्योंकि रेगुलर तो है नहीं। इसलिए unpredictable and irregular both the words are synonym of sporadic. बात रही फ्रिक्वेंट की, तो ये हो सकता है जो अक्सर हो, जो रुक रुक करना हो, ठीक है, तो ये हो सकता है इसका। ओकेजनल भी इसी श्रेणी में ले लीजिए आप, ओकेजनल भी कभी कभार होता है, इरेगुलर भी कभी कभार, अनप्रेडिक्टेबल भी ठीक यही है। तो फ्रिक्वेंट जो बार बार होता है वो है फ्रिक्वेंट। और एक अंतिम आपको क्वेश्चन दे रखा है, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड आपको फाइंड आउट करना है, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड। तो करेक्टली स्पेल्ड वर्ड में देखिए आप यहाँ पे आपको मिल जाए कि भाई रेस्पाइट की स्पेलिंग गलत है, ये रेस्पाइट की spelling R E S P I T E, ये स्पेलिंग होती है रेस्पाइट की, ठीक है। राहत को बोलते हैं, रिलीफ को बोलते हैं। मडल्ड की स्पेलिंग गलत है, M U double D L E D, एक डी और आएगा, इसका मतलब वेग होता है, अनक्लियर होता है, नोट कर लेना मीनिंग भी, वेग या अनक्लियर, जो अस्पष्ट हो उसे बोलते हैं मडल्ड। एक सबसाइड है, ये बिल्कुल परफेक्ट है स्पेलिंग, इसका मतलब लेसन होता है, कम करना, लेसन, रिड्यूस, डिमिनिश, डिक्रीज, ये सब इसके synonyms होंगे, ठीक है। न्यूमेरो उनो, ये न्यूमेरो उनो ओ लगेगा लास्ट में, इसका मतलब नंबर वन, इटालियन वर्ड है ये, इटली का शब्द है, इसका मतलब होता है नंबर वन, जो बेस्ट हो कोई भी चीज़ या कोई व्यक्ति, उसको न्यूमेरो उनो बोलते हैं। तो रेस्पाइट में ई आता, मडल्ड में एक डी और लगाना था, ये स्पेलिंग सही है, इसमें ओ लगाना था। रेस्पाइट का रिलीफ होता है, मडल्ड का वेग या कंफ्यूज होता है या फिर अनक्लियर होता है, सबसाइड का लेसन रिड्यूस या डिमिनिश है, न्यूमेरो उनो का मतलब है नंबर वन, ठीक है जी। तो ये था आपके आज के प्रैक्टिस सेशन में, उम्मीद करता हूँ सब कुछ समझ में आ गया होगा और आपका स्कोर जो भी है वो कमेंट करके बताएं। नेक्स्ट जल्द ही मिलेंगे, एक और सेशन लेकर आऊँगा जल्द से।
तो जुड़े रहें, दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करें और अगर आपको सब कुछ समझ में आ गया तो एक लाइक ज़रूर करके जाएं। Thanks a lot for watching till the end.